अस्सलाम वालेकुम। आज मैं चली जाती हूँ Aldar Lounge और ये है एक अरेबिक ऑथेंटिक रेस्टोरेंट। तो भाई Malaysia में अगर अरेबिक खाने का मौका मिल रहा है तो क्यों ना Try kiya जाए। तो बस फटाफट से मेन्यू को स्कैन करती हूँ, पढ़ती हूँ, देखती हूँ कि क्या मंगाया जा सकता है और सबसे पहले ऑर्डर करती हूँ अपने लिए ये ऑरेंज जूस और साथ में मंगाती हूँ हुमस और ये कबाब बारबेक्यू मिक्स्ड प्लेटर है और इसके साथ पीटा ब्रेड मंगवाती हूँ। और ये देखिए इन्होंने जिस तरह से इसको प्रेजेंट भी किया है ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा था देखने में। बस फिर क्या था, फटाफट से मैं इसे Try करती हूँ और ये खाने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। हालांकि, अ, मुझे यहाँ पे जो इनका मटन बनाने का तरीका है ना, शायद वो अलग है, हम जैसा इंडिया में खाते वैसा नहीं है, डिफरेंट है, तो मुझे थोड़ा कम पसंद आया, लेकिन चिकन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। जज़ाकल्लाह, खाना खा के तो मज़ा ही आ गया। और बस फटाफट से अपना ऑरेंज जूस कंप्लीट करती हूँ और उसके बाद मंगा लेती हूँ चाय, क्योंकि वो हिंदुस्तानी ही क्या जो भरपेट खाना खाने के बाद एक कप मसाले वाली चाय ही ना पिए। अब ये सब तो ठीक है, लेकिन अगर अरेबिक रेस्टोरेंट गए हैं तो kunafa Try करना तो बनता है। तो फटाफट से अपने लिए मंगवा लेती हूँ ये kunafa और इसे Try करती हूँ। और ये खाने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा था और इसके अंदर जो इन्होंने क्रीम और चीज़ डाला था वो भी काफ़ी ज़्यादा फ्रेश था, इसलिए खाने में काफ़ी मज़ा आया। और मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि अगर आप कभी भी Malaysia आएँ तो इस जगह को एक्सप्लोर ज़रूर करिएगा, क्योंकि यहाँ आके आपको अगर अरेबिक खाने की जो ख्वाहिश है वो पूरी करनी है तो आप पूरी कर सकते हैं। बहरहाल आज का ये डिनर मेरे लिए तो काफ़ी स्पेशल था और अब मैं खा चुकी हूँ तो अब सोने की तैयारी की जाए, लेकिन उसके पहले भाई इतना खाया है तो बिल तो देना ही पड़ेगा, अब हंस के दो रो के दो। खैर यहाँ का जो प्राइस है मेरे हिसाब से वो ठीक है, इतना ज़्यादा ओवर प्राइस भी नहीं है और बहुत कम भी नहीं है। तो बस आप आएँ, यहाँ का खाना एंजॉय करें। और अब यहाँ से निकलने का वक्त हो गया है तो मैं चलती हूँ घर, जाऊँगी आराम से सोऊंगी, क्योंकि आज जो है वो डिनर काफ़ी अच्छे से हो गया। और अब आपको इंशाअल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़।